Hello dear children, today we are going to solve the examples of addition. First example 22 plus 14. अभी यहाँ पे हमें addition करनी है तो फर्स्टली हम यूनिट प्लेस से स्टार्ट करने वाले हैं। ये होता है हमारा यूनिट प्लेस और ये होती है टेंस प्लेस। तो यूनिट प्लेस से स्टार्ट करेंगे। Two plus four, two plus four किया तो उसकी addition मिल गई हमें सिक्स, और टू प्लस वन किया तो उसकी addition क्या मिल गई हमें थ्री, टू प्लस वन थ्री, यानी आंसर क्या मिल गया हमें थर्टी सिक्स। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी सेवन। अभी हमें यहाँ पे addition करनी है तो हम यूनिट प्लेस से स्टार्ट करेंगे, यानी टू प्लस सेवन दोनों के addition की तो हमें यहाँ पे मिल गया नाइन और वन प्लस टू थ्री, यानी आंसर मिल गया थर्टी नाइन। यानी यूनिट प्लेस से स्टार्ट करना है, उसके बाद टेंस प्लेस के addition करनी है। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं सिक्सटी फोर प्लस सेवनटीन। यहाँ पे भी हमें यूनिट प्लेस से स्टार्ट करना है, ये टेंस प्लेस होती है, ये यूनिट प्लेस होती है। Four plus seven, four plus seven किया तो addition मिल गई हमें इलेवन, लेकिन यहाँ पे इलेवन राइट नहीं करना है, ओनली इलेवन आ गया तो ये जो वन नंबर है यहाँ पे राइट डाउन करना है और जो वन है वो कैरी बन जाती है। अभी उसके बाद one plus six plus one, one plus six seven, seven plus one eight, यानी आंसर क्या मिल गया हमें eighty one. Fourth example sixty two plus nineteen. अभी यूनिट प्लेस से स्टार्ट करेंगे, टू प्लस नाइन किया तो इलेवन बन गई, तो इलेवन यहाँ पे राइट डाउन कर लिए, ये जो वन है यहाँ पे राइट डाउन कर लिया, ये जो वन है टेंस प्लेस का वो यहाँ पे राइट डाउन किया, यानी कैरी बन गया। अभी one plus six seven, seven plus one eight, यानी आंसर क्या आ गया यहाँ पे भी eighty one. Next sixty eight plus eighty eight. अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे यूनिट प्लेस से, एट प्लस एट सिक्सटीन, तो अभी ये जो सिक्स नंबर है यहाँ पे राइट डाउन करना है और जो वन है वन बन जाती है कैरी। अभी one plus six seven, seven plus eight fifteen, तो यहाँ पे राइट डाउन करेंगे फिफ्टीन, यानी वन हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स इसका आंसर मिल गया। नेक्स्ट देखते हैं सेवेंटी सिक्स प्लस एटी नाइन। अभी six plus nine unit place के addition करेंगे, six plus nine fifteen, fifteen मिल गया तो ये जो फाइव नंबर है यहाँ पे राइट डाउन करेंगे और जो वन है वो कैरी बन गया। अभी one plus seven eight, eight plus eight sixteen, यानी वन हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव ये मिल गया इसका आंसर।
Next example 88 plus seventy seven. अभी 8 प्लस सेवन दोनों की एडिशन की तो 8 प्लस सेवन की एडिशन होती है 15। तो ये जो 5 नंबर है यहाँ पे राइट डाउन कर लिया और जो 1 है यहाँ पे कैरी। अभी 1 प्लस एट प्लस सेवन दोनों तीनों नंबर की एडिशन की तो हमें यहाँ पे मिल गया 16, यानी 165 मिल गया हमें इसका आंसर। नेक्स्ट 94 प्लस 17, 4 प्लस 7 किया 11, तो ये जो 1 नंबर है यहाँ पे राइट डाउन किया और जो 1 है ये कैरी बन गया। अभी 1 प्लस 9 10, 10 प्लस 1 11, यानी 111 ये मिल गया हमें इसका आंसर। इस प्रकार से आज हमने 2 डिजिट नंबर की एडिशन किस प्रकार से करते हैं, उन एग्जाम्पल को किस प्रकार से सॉल्व करते हैं ये देखा। आज का वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके बताना है। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching this video.